जय हिंद साथियों, एक बार फिर आपका स्वागत है और अपनी सीरीज चल रही थी राजस्थान कला एवं संस्कृति की, और इसमें अभी थोड़ा बीच में ब्रेक लग गया था, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। और अब अपन इससे पहले पढ़ चुके हैं राजस्थान कला एवं संस्कृति में मेले एवं त्यौहार से स्टार्ट किया था, वो पढ़े थे अपन, मेले एवं त्यौहार सभी पढ़ लिए थे। और उसके बाद में पढ़े थे हम लोक देवता, लोक देवताओं का सीरीज चली, फिर बीच में ब्रेक लग गया था, अब वापस सीरीज स्टार्ट किए और आज पढ़ेंगे लोक देवी। राजस्थान जितने भी लोक देवी हैं वो पढ़ेंगे, एक वीडियो में नहीं पढ़ेंगे लेकिन एक एक करके अपन पूरे पूरी लोक देवी हैं वो पढ़ लेंगे। तो अपन स्टार्ट करते हैं आज करणी माता के, करणी माता से, जो बीकानेर में इनका मंदिर है, आपने सबने सुना हुआ है। अपन बात करेंगे कि एग्जाम से संबंधित क्या क्या इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है ये सब, बाकी इनकी मान्यताएं अलग अलग होती है सब लोक देवताओं की ये। और एक होती है कुल देवी, थोड़ा सा मैं बताऊँ आपको, एक तो होती है कुल देवी और एक तो होती है इष्ट देवी। तो कुल देवी तो होता है कि जो पर्टिकुलर किसी किसी अपने ही परिवार में, वो अपने ही परिवार की होती है, जैसे पहले थी और जैसे अपन कुल देवी पढ़ेंगे अपन, ये पढ़े थे अपन करणी माता, तो ये चारण परिवार से संबंधित है, तो ये चारण परिवार की कुल देवी है। तो पर्टिकुलर जिस परिवार में ये ना जन्म होता है वो उसी परिवार की कुल देवी हो जाती है। एक होता है इष्ट देवी, और इष्ट देवी अलग अलग जिस जिसमें जिस जिसमें ज़्यादा आस्था रहती है, जिस, जिस कोई सा भी समाज हो सकता है, कोई भी परिवार कोई सा भी हो सकता है। जैसे अपन स्ट्रीम पढ़ते हैं अपन कि जमवाय माता है तो कछवाहा की कुल देवी थी, और जो यहाँ पर आमेर एवं शिला माता मंदिर है वो इष्ट देवी है। तो इस प्रकार से इष्ट देवी और ये कुल देवी होती है। तो अपन पढ़ते हैं, देखते हैं करणी माता माता के बारे में बेसिक जानकारी और क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं, ये सब उनके संबंधित क्या क्या ये चीज़ थी। तो इनका जन्म हुआ था जोधपुर के सुआप गांव में हुआ था, ये साहब जोधपुर में हुआ था जन्म। मंदिर कहाँ पर बना हुआ है? बीकानेर में बना हुआ है। और इनका जन्म हुआ था सुआप जोधपुर के अंदर, चारण परिवार के अंदर हुआ था। कौन से परिवार में? सुआप जोधपुर में, चारण परिवार में। अब चारण में भी कौन सी शाखा थी? तो ये केनिया शाखा थी। ये इतना पूछा नहीं जाता है, लेकिन बेसिक चीज़ें थोड़ा बहुत पता रहनी चाहिए। तो करणी माता जन्म हुआ था जोधपुर के सुआप और चारण परिवार में, केनिया शाखा में। इनके पिता का क्या नाम था? तो पिता का नाम था मेहा जी। मेहा जी का घर हुआ था। अब बात करें मंदिर कहाँ है, तो मंदिर सबको पता है। मंदिर कहाँ पर है? देशनोक बीकानेर में करणी माता का भव्य मंदिर बना हुआ है, ये सब है, ठीक है। फिर है कि नेहड़ जी का मंदिर, तो नेहड़ जी का मंदिर है यहाँ पर, नेहड़ जी का मंदिर ही बना हुआ है। तो यहाँ नेहड़ जी का मंदिर में क्या था, तो यहाँ पर जो ये मा, माता जी वहाँ खुद यहाँ पर तपस्या किया करती थी। क्या क्या यहाँ पर तपस्या किया करती थी और यहाँ पर रहा करती थी। ये इनका मतलब पहले जन्म हुआ था, अपने एक जन्म हुआ था सुआब जोधपुर में, फिर ये यहाँ से बीकानेर जाके रहने लग गई थी। तो जो ते नेहड़ जी का स्थान है, मतलब मंदिर, नेहड़ जी का मंदिर ही बोलते हैं उसको, लेकिन नेहड़ पहले जगह थी तो वहाँ पे जाके रहा करती थी, गायों की सेवा करती थी, ये सब था ये। तो यहीं पर वो तपस्या भी किया करती थी। तो नेहड़ जी मंदिर अब बना दिया गया, बढ़िया बड़ा मंदिर बना दिया गया था। तो ये यहाँ पर एक बड़ा खेजड़ा भी है, पुराना खेजड़ा है, तो वहाँ पर ये तपस्या किया करती थी। तो उनसे यह मान्यता है कि अगर उस खेजड़े की जो छाल होती है उससे अगर किसी के भी ये चर्म रोग ये रहते हैं ये लगाते हैं तो ये ठीक हो जाती है, ऐसी मान्यता है और होता भी है ऐसा। फिर है काबा। काबा सुना होगा, सुना भी है। और ये है कि सफ़ेद चूहे होते हैं ना मन, वैसे करणी माता को चूहों की देवी कहा जाता है, करणी माता को चूहों वाली देवी कहा जाता है, करणी माता को चूहों की देवी कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि चूहों की देवी कौन सी है, तो करणी माता को कहा जाता है। क्या है कि यहाँ पर इस मंदिर में चूहे बहुत हैं, बहुत ज़्यादा चूहे हैं यहाँ पर, तो इसलिए ये जो भी एग्जाम करवाती है उन्होंने क्वेश्चन पूछने लग गए कि चूहों की देवी कौन सी है, तो करणी माता है। अब क्या है कि यहाँ पर सफ़ेद चूहे हैं, सफ़ेद चूहे बहुत कम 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 संख्या में है, लेकिन सफ़ेद चूहे भी हैं, तो उनको काबा कहा जाता है। फिर ऐसी मान्यता है कि जिनके दर्शन सफ़ेद काबा या सफ़ेद चूहे के दर्शन करना शुभ माना जाता है। और अब अब जो भी जाता है सब दर्शन करके आते हैं, लेकिन सबके दिन तो शुभ नहीं होते हैं। सौ या हज़ार में से दो चार के ही ऐसे होते हैं जिनके वहाँ जाने पे ऐसे होता है कि हाँ यार बढ़िया हो गया। लेकिन एक चीज़ ये है इसमें, एक तो होता है दर्शन देना खुद को, और एक होता है दर्शन करना। मतलब कि सफ़ेद चूहा होता है ना, उसे दर्शन कैसे दर्शन देंगे कि अपन जैसे मंदिर जा रहे हैं, सीधा मंदिर में गए और वहाँ पर दर्शन किए, परिक्रमा के वापस आ गए। उस रास्ते के दौरान अगर खुद वो चूहा, सफ़ेद चूहा अपन दर्शन दे देता है तब उसको शुभ माना जाता है। अपन क्या करते हैं, साइड में जाते हैं, कड़ाव वो है, वहाँ जाके एक एक घंटे तक, दो घंटे तक देखते रहते हैं ऐसे, अब देगा अब देगा अब देगा। वो दर्शन देना नहीं होता, वो दर्शन करना होता है, ज़बरदस्ती करें हम दो घंटे तक, तो वो शुभ नहीं होता। वो माता जी दर्शन नहीं देती है ऐसी, माता जी दर्शन उसी को देती है जिसका नसीब अच्छा होता है, और जिसको दे देती है उसका बेड़ा पार लग जाती है। तो कैसे देती है दर्शन कि अपन सीधे गए दर्शन करने के लिए सीधा और मंदिर में गए, उसी दौरान आ गए, यही नहीं कि साइड में गए वहाँ है वहाँ देखते रहते हैं दो घंटे तक तीन घंटे तक दर्शन देगी देगी देगी, तो वो नहीं माना जाता है। दर्शन दे भी देते हैं तो कोई होता नहीं, तभी आके बोलते हैं यार वहाँ गया था ऐसा कुछ नहीं है। तो वो वो कारण ये है कि दर्शन देना माता जी खुद, एक होता है दर्शन करना ज़बरदस्ती, तो माता जी बहुत ही कम लोगों को देती है और जिनको देती है उनके भाग्य खुल जाती है। तो काबा होते हैं सफ़ेद चौक, तो काबा कहा जाता है मंदिर में वो, और इनके दर्शन शुभ माने जाते हैं। फिर है तेमड़ाई माता जी का मंदिर भी है। अब क्या है कि जब तपस्या किया करती थी नेहड़ जी, क्या मन, नेहड़ जी के जगह है नेहड़ जी, वहाँ तपस्या किया करती थी। और जो करणी माता थी वो खुद भी किन की पूजा किया करती थी, वो थी तेमड़ाई माता जी। कौन सी माता की पूजा किया करती थी वो? तेमड़ाई माता की पूजा किया करती थी। तो उसका भी मंदिर बना हुआ है, करणी माता स्वयं इनकी पूजा करती थी।
तो कौन सी माता की पूजा करती थी करणी माता जी? तेमड़ाय माता जी। और कौन सी जगह? नेहड़ जी का मंदिर। नेहड़ जगह है, अब उसको वहाँ पर मंदिर बना दिया गया, तो नेहड़ जी का मंदिर हो गया। तो कौन सी जगह रा, राग रहती थी करणी माता स्वयं पहले? तो वो नेहड़ जी थी। काबा मंदिर में ये सफ़ेद चौक को काबा कहा जाता है, ठीक है। फिर अब प्रतीक कि मतलब जैसे कौन से पक्षी हैं जो उनके प्रतीक माने जाए, करणी माता प्रतीक माना, जो चील होती है उसको चील या सहोली भी बोला जाता है। तो चील को कौन सी माता का प्रतीक माना जाता है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि चील कौन सी माता का प्रतीक। जैसे लोक देवा पढ़ा था अपन, सियार पढ़ा था, हड़बू जी का वाहन या हड़बू जी का वो चीज़, हाँ हड़बू जी का प्रतीक चील माना जाता है या उनका वाहन माना जाता है। तो वैसे ही चील कौन सी माता का प्रतीक है? तो यह है करणी माता। फिर मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर में पढ़ा पढ़ते हैं अपन, तो वहाँ पर जो मेहरानगढ़ की दुर्ग की नींव थी ना, वो करणी माता ने रखी थी, अपने हाथों से रखी थी। फिर वो जोधपुर आ गई थी। फिर करणी माता ने ही जो जोधपुर का राजा था जोधा उस टाइम पे, उसको जोधपुर जीतने का आशीर्वाद दिया था। जोधपुर जीत जाता है वो चौदह सौ उनसठ या चौदह सौ छप्पन के अंदर आवल बावल की संधि होती है, और तो वो उसके बाद में वो जीत जाता है। कुंभा इधर कुंभा रहता है मेवाड़ में और जोधपुर के बीच में होती है आवल बावल की संधि पंद्रह सौ छप्पन के अंदर। तो फिर उसके बाद में उसको दे दिया जाता है जोधा को। जोधा चौदह सौ उनसठ के अंदर मारवाड़ या जोधपुर में मेहरानगढ़ की नींव रखता है। तो उसकी नींव में किसने किसके हाथों में रखवाई गई थी? तो करणी माता के द्वारा रखवाई गई थी। फिर है बीकानेर के राठौड़ इष्ट देवी है। तो बीकानेर बीका राव बीका था, वो भी उसी टाइम था जोधपुर से समकालीन, वो तो उस उसको भी इसने आशीर्वाद दिया था तो बीकानेर जीत जाएगा। तो तब से बीकानेर के राठौड़ है ना, वो इनको इष्ट देवी मानते हैं, ठीक है। और चारणों की कुल देवी है, इष्ट देवी तो बीकानेर राठौड़ है ना, उनकी इष्ट देवी है। वो जो चारण परिवार है उनकी कुल देवी है। और फिर है कि इनको दाढ़ी वाली डोकरी कहा जाता है। क्या हकीकत ये थी कि ये लगभग ऐसा बताते हैं कि एक सौ इक्यावन साल की उम्र में इनकी डेथ हुई थी, इनकी एक सौ इक्यावन साल की। तो फिर सौ साल के बाद में क्या होता है कि बाल नहीं आ जाते हैं, दाढ़ी आने लग जाती है, मतलब ये चीज़ था। तो फिर फिर उसको जो ऐसे होते हैं उनको पूजने लग जाते हैं लोग बाग, अपना इष्ट या आराध्य मानने लग जाते हैं। तो एक सौ इक्यावन साल की एज के अंदर उनकी मृत्यु हुई थी, इसलिए उनको दाढ़ी वाली डोकरी कहा जाता है। तो ये थी करणी माता के बारे में बेसिक जानकारी। क्या क्या देखा अपन ने, अपन ने पढ़ा इसमें कि इनका जन्म कहाँ हुआ था? सुआब जोधपुर के अंदर हुआ था, चारण परिवार में हुआ था, कीनिया शाखा थी। पिता का क्या नाम था? पिता नाम मेहा जी था। बीकानेर वो मंदिर कहाँ बना हुआ है? तो बीका, बीकानेर के अंदर है देशनोक, वहाँ उनका मुख्य मंदिर बना हुआ है। और इसके अंदर फिर है नेहड़ जी का मंदिर, यहाँ वो तपस्या किया करती थी करणी माता। काबा, सफ़ेद चूहों को काबा कहा जाता है, उनके दर्शन शुभ माने जाते हैं। फिर है तेमड़ाय माता, तो करणी माता खुद इनकी वो क्या नाम पूजा किया करती थी। जो जो ये तेमड़ा माता मंदिर है ना, वहाँ एक गुफा भी बनी हुई है। तो गुफा के अंदर वहाँ उस गुफा के अंदर बैठ के पूजा किया करती थी। तो ऐसा माना जाता है कि कोई भी जब पूजा करती थी तो कोई भी गांव के लोग कोई भी थे तो वो मतलब इजाज़त लेके फिर जाया करते थे, वो परमिशन लेके। तो अपन गेट को बजा के जाना या फिर अपने राजस्थान में बिल्कुल मिस कॉल देना <laughs> मिस कॉल देते हैं गांव वाले कि घर में जाते हैं तो ऐसे मिस कॉल दे देते हैं पहले, तो माँ ने लेड अंदर जो लेडीज़ें होती हैं वो अलर्ट हो जाती है कि हाँ अपने बड़े हैं जो आ रहे हैं, तो ऐसे मिस कॉल दे के फिर जाया करते थे। तो यहाँ पर भी अभी भी जाते हैं गेट को बजा के या ऐसे जाते हैं तेमड़ा माता के मंदिर। प्रतीक चील है इनका। मेहरानगढ़ की नींव रखी थी और राठौड़ों की, बीकानेर राठौड़ की इष्ट देवी है और चारण परिवार की कुल देवी है और दाढ़ी वाले डोकरी कहा जाता है। और इनके मंदिर को मठ भी कहा जाता है, ये भी नोट कर लेना, इनके मंदिर को मठ कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कौन से मंदिर, कौन से माता के मंदिर को मठ कहा जाता है, तो ये है करणी माता के मंदिर को मठ कहा जाता है। और चूहों की देवी भी कहा जाता है, ये चीज़ भी रखना, ध्यान रखना। काबा तो हो ही गया और इनको चूहों की देवी भी कहा जाता है। तो ये था अपने करणी माता के बारे में जानकारी पूरी। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक जय हिंद, जय भारत।